ओ मज्ञानति मिरांधस्य ज्ञानां जनसलाकया चक्षुन्त नम्जेनं तस्मे स्री गुरवे नमः नमः विष्णु पादाय कृष्ण प्रिष्णाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत श्वामे निति नामिने नमस्ते सारश्वते देवे गूरवाणी प्रचारने निर्भी सेस सुन्य बादी पास्चा तदे सतारने पंचा कल्पतर्वष्य गृपासिंदुब्यवष्य पधितानंग पावनभ्यो वश्णवभ्यो नमो नमा जै स्रिकृष्ण जैतन्य प्रभुनित्यानन्द श्यद्वे रगदादर श्रिवासाद श्रिकूर्भक्त व्रिंद। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, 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 हरे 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 रामा, हरे रामा, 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 हरे हरे शंग्रामे बर्तमानानंग काल चोधी तकर मनाम किर्तीर जयो अजयो मृत्य हू सर्वेशांग सुरनु क्रमात पली महराज ने उत्तर्ण में कहा सभी लोग जो इस दभूव में उपस्तित हैं निश्य नित्यकाल के बस में हैं अरुए अपने नियत कर्मों के अनुशार करमसा जस्त विजयय पराजय तर्थ हम रुत्यों प्राप्त करेंगे हरे कृष्णा मैं सर्वर्वर्थम अकिल ब्रह्मान के नायक सचराचर जगत का मालिक परम ब्रह्मा परमधाम पुरुशंग पवित्रंग भवान स्विशी राधा राज स्वियाल जी के चरण कमले कोटी को बरनमन करते हुए मर्जधा पुर्शतम प्रभुराम जंद्रय जनक नंदिनी सिता ठाकुरानी लक्स्मन सहीत उनके अतिप् प्रियवक्त हनमांजी की चरण कमल में मार्षत्यगोटिवार्न पनकल्न करते हुए महा वदानिय अवतार, महा कारुनिक पतित पावन, स्री स्री को निताई की चरण कवल में मेरा सत्त कोटी बार नमन करते हुए उनकी अतिप प्रियभक्त धर्म दुरंदर, श्री लभई चरणार विंद वक्ति वेदान्त श्रामि श्री प्रहुपाद क्योंकि समगर विश्व में हरी नाम का प्लावित, हरी राम का बन्या कुरिष्ण भक्ति प्रदान के श्रीला भई चरणार विंद जगत कुरिष्ण प्रहुपाजी के चरण कवल में मेरा कोटी-कोटी बार नमन करते हुए यहां पर उपस्थीत सभी भगवत प्रेमियों वश्ण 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 भी को मैं आर्दिक कृत्यक्यता ग्यापन करता हूं क्योंकि हमारा अयुग्यता होते हुए भी इस प्याससन में हमको बैठने के लिए सुज्योग दिया गया है इसलिए हम अब सभी वश्णों का अभारी है आरे कृष्ण तो इसका जो पिछले श्लोक में हम काल सुने थे कि दिवरा जिंदर बता रहे हैं कि कोई भी बिना तपस्या से सादन से उच्छलोक नहीं जा सकता उसको नरक लोग भिजा प्या जाता है अगर कृत्रियुम शादन के माध्यम से अगर जाने के लिए प्रहास करें तो तो इसके बाद का श्लोक जो छे नमबर श्लोक है उसम हम प्रुपाजी महराज बता रहे हैं कि दिवराज इंदर बली महराज को बता बोल रहे हैं कि हजारों तेजधारों वाले अपने बज्जर से तुम्हारे सीर को सरीर से काट कर अलग कर दूँगा कुन बोल रहे हैं दिवराज इंदर बोल रहे हैं यद्य भी तुम माया दोरा पढ़्याबत चमधकार दिखा सकते हो कि तुम्हारा ग्यान अतियाल्पा है अब तुम अपने परियोनों तथा मित्रों शहित यद्धों में ठहरेने की ठहरे रहने की ही चिष्टा कर लो उसमें दिबराज इंद्रा बली महराज को बोल रहे हैं कि तुम युद में तुम्हाराज मृत्युबरन होगा फिर भी बली महराज असुर कुल में जन्म होते होए भी भक्ति का ज्यान दे रहे हैं दिबराज इंद्रा को वो बता रहे हैं कि इस संसार में जो कुछ घटित हो रहा है प्रकृते क्रियव मानानी प्रकृते के द्वारा ही हो रहा है आप बोल रहे हो कि मेरे द्वारा ही मैं तुमको मृत्यु का गार उतार दूँगा लेकिन ये बास्ता में तुम मृत्यु का कारण नहीं हो सभी लोग जो इस सुद्धवू में उपस्तिते निश्य नित्यकाल के बस में हैं और वे अपने अपने नियत कर्मों के अनुसार करमसा जस बिजय पराजलता मृत्य उप्राप्ट करेंगे भवान बोल रहे हैं मदबाद ही बात है ये सुर्यस्तपति मदभयात अगनी दहती बर्शती इंद्र मेरा निड़ेश में सब कुछ हो रहा है बली महराज प्रलाद महराज का प्रपुत्र नाती होते हुए भी सुक्राचर्ज उनको पदेश दे रहे हैं सुक्राचारजय साथ प्रक्षाद गुरू का पदास्रे करके भी अगर सद्ग्यान प्राप्त नहीं हो रहा है तो उनको उत्याग करने के लिए प्रस्तुद हो गए है देखे बली महराज हम देखते हैं बामंदे भी जब आए बली महराज से तीन पक भूमी लेने के लिए तो सुक्राजय मना करने के बाद भी बली महराज उनको उनका बास सुने ने भक्त का ये सुभाव होता है भक्त चाहता है कि हर समय हर समय वो आत्मग्यान में रहता है वो संसार में अगर उसके जिवान में कुछ कठी नहीं आते क्यों नहीं लेकिन उसको सेहन करने के लिए उसके पास बल रहता है अत्मग्यानि व्यक्ति क्योंकि हम हम बोल रहे हैं मेरा कर्म का भागिदर मैं हूँ मैं ही सब कुछ कर रहा हूँ लेकिन भगवान का अगर निर्देश नहीं होगा तो हम कुछ भी नहीं कर सकते हमारा जितना प्लानिंग होता है हम यह करके हम कुछ भी प्लानिंग करके हम आगे बढ़ते हैं लेकिन कभी को प्लानिंग फेल हो जाता है क्योंकि प्रकुर्ति भगवान बोलते हैं मैं निर्देश में घास बता भी नहीं हिलता प्रकुरते क्रियां मानाणी गुणे कर्माणी सरवश्ष अहंकार भी हुना आत्मा करता हम इति मन्यती सब प्रकृति के दोरह हो रहा है लेकिन अंकार के बस मुड़ा व्यक्ति समझ रहा है कि मैं ही कर रहा हूँ यह ग्यान वली महराज खुद दे रहे है दिवराज इंद्रा को वो बोल रहे है कि यदि वो बिज़ई नहों कर हार जाता है तो वो मर शकता है जीत यहार तो इस तरह की युद्ध है युद्ध में या जिवन संगर्स से युद्ध के तरह में शंबव है ही इस जिवन एक संगर्स है युद्ध ही है सब हम युद्ध कर रहे है युद्ध में दो ही होता है अगर युद्ध में हम परास्थ हो जाएंगे तुम अगर ख्यत्री हो, तुम अगर ख्यत्री हो कर अगर यूद में परास्त्री हो जाओगे, तो तुम सरगलोग लाब करोगे, अगर बिजलाब करोगे, तुम हस्तिनापुर का सामराज्य का भागीदार बनोगे, इसी प्रकार अगर हम भक्ती कर रहे हैं, भक्ती करते करते बगती में अगर प्रगति नहीं भी हो पाया हमाय लक्ष हासल नहीं भी कर पाए लेकिन फिर भी भक्त को उसमें व्यस्त नहीं होना चाहिए कहा जाता है सुल स्वर्पांपयाश्यधिर्मश्यद्रायत्य महत भयात् भक्ति इतना प्रखर है कि कहा जाता है कोई आँख बंद करकी भी चले फिर भी उसका एक्सिडेड नहीं होता जिसा कहते हैं ना रेल्वे का पट्री में ट्रेन है ज्यादा टाइम नहीं रुकता पांस मिन की दस मिन के का फिर चले पिर दुसरा ट्रेन आएगा उसे पकार भकत भकती लाइन में है तो इ एक जनम नहीं तो दुसरा इंद जरूर भगवान की चरण का प्राप्त करेगा क्योंकि वो भगवान के सिवा में लगा हुआ है भगवान तो कह रहे है मृत्यू सरवहरे श्या हूं मृत्यू रूप में सब कुछ हरण कर लेता हूं लेकिन हमारा जो कर्म है भकती का जो भकती मार की जो है भकती किये हैं वो यह हमको हर समय सा मदद कर सकता है जिसा दिखे आप भकतिक सेवा में कितना सकती है आप इसका एक उधारण हम आपको पेस कर रहे हैं आप जान सकते हैं कि भकतो कभी भी परिशान नहीं होना चाहिए जिसा बली महराज को जितना इंद्रप्रतारन कर रहा है मैं चक्र की बरावर वो बोल रहा है कि हजारों तेजधारों वाले अपने बज्ज्रे से तुम्हारे सीर को सरीर से काट कर अलग कर दूँगा इनको परिटान गाली दे रहा है फिर भी बली महराज कुछ भी उसका रियक्शन नहीं हो रहा है क्योंकि प्रसन आत्मा जो प्रसन चित व्यक्ति है जो आत्मा शक्षत का लाब किया है हर समय हर स्थिति में वो आनन्द में रहता है प्रुपाजी महाराज के लाइब में कितना कस्ट आया है जिवन में भक्ति में उनके जिसको सिष्य बनाए हो लोग कंप्लेंट के कोड में केस किये लेकिन फिर भी प्रुपाजी महाराज पीछे हटे नहीं जिससे अभी माराथन चल रहा है, मैं आपको उधारन पेस कर रहा हूँ, एक बार हम बुक डिशुशन करने के लिए जा रहे थे, तो घर में प्रिशिंग कर रहे थे, करते-करते हो, एक आत्मी बोला, मैं इंगलिश प्रहुपाजी का इंगलिश भागवतम सेट लूँगा, गाड़ी के पास बुक्ष लेने के लिए, तो इतना सरब बड़ा-बड़ा मुटा किताब है, हम अदे एक इतना ओजन नहीं है, इतना सक्ति नहीं कि उसमें, आज से दस, पंदरस साल पहली की बात बता रहा हूँ, तो एक भक्त मेरे को मदद किये, बुक डिशुशन उसको पहुचाने के लिए, तो वहाँ पे जब गए, तो जो आदमी किताब लेने के लिए, बोल रहा था हूँ, आदमी ही नहीं है, वहाँ पी, इतना दूर से हम ले के आए खंदे में, वह लेने वाला ही नहीं है, उसका कोई पती-पत्नी दोनों थे उस समय, जब मैं उनको प्र में, जब कलिंग बेल खोलें, तो कुता तुरन आके कटने के लिए आ गया, तो उसके एक नाम था, क्या ना, तो पता नहीं, एक नाम, मैं भूल गया हूँ, उसका जो घर वाली है, उसका नाम उचारन करते हैं, तुरन तो सोफा में बैठ गया, बीवी चालू है, तो उसको उनका वाइब को बले कि, हम अब बोले थी, किता लेने के लिए, भागवतम लेने के लिए लेके आया हूँ, वो लेने, उसको चले गए हैं, तो देखिया हम इतना दूर से लेके आया हैं, प्रशाद मी नहीं पाए, भूग लग रहा हैं, फिर भी, तो बाद में क्या दो खंद में, दो, भागवत हैं, बुटा-मुटा गिताब है, दो खंद में लेके जा रहे हैं, तो बीच में एक आदमी सोच रहे हैं, प्रभू क्या परिक्षा है, आपका देखिये, इतना दूर से आया है, लेने के लिए कोई नहीं ले रहा है, क्या करूँ, तो बाद मे हम तकलिप भी हो रहा है, लेकी जा रहे हैं, अब यह इतना दूर में गाड़ी है, कैसा हम पहुचेंगे, ठीक है, आये हमारे घर में थोड़ा रेश्ट ले लिजे, पानी थोड़ा पी के बाद में निकली, तो जब पानी पीने के टाइम पे, उसको भी ओ भी देख रहा है भागवतम, कैसा कितने सुनर सुनर पिक्चर है प्रहुपाजी का, जो भगवान कृष्ण का लिला का सा, तो लेते ही तुर्ण बोल दिया, मैं यह लेना चाहता हूं, तो जितना इंग्लिश का भगवत कीता था, चैतन चैतन ये नेक्टर अब डिबोशन इंग्लिश का भी भुज़ ले लिया, पुरा जो भी उडिया का भी किता था ओभी ले लिए, ढूर थी कीता आदमी ले लिया बाधु मैंदो दा, मैंने पूरा खाली बैक करके हम आए, तो महनत कर रहे हैं, सेबा कर रहे हैं, तो इसका फल कभी भी लास नहीं होगा, भक्तिका इतना शक्ति ह इसलिए हमको उसात, निश्यात, धर्जात, उसा के साथ, धर्जा के साथ हमको भक्ति में आगे बढ़ना चाहिए स्रिमत भगवद किता 11 अध्याय 53 लोक में कहा गया है भगवान कृष्ण अर्जुन को बता रहे हैं यह अर्जुन तुम दिव्य नेत्रों में जिस रूप का दर्सन कर रहे हो उसे ना तो बेदाध्यान से, ना कठिन तपस्या से, ना दान से, ना पुजा से ही पा जा सकता है कोई इन साधनों के द्वारा मुझे मेरे रूप में नहीं देख सकता हम भगवान के क्रिपा से ही हम भगवान को दर्सन कर सकते हैं गुरु आचार जी का बश्णों का क्रिपा से भवान को दर्सन कर सकते हैं जिसां हम देख रहे हैं परवती जीमभी S. दे दिये चित्रक तुम महाराज को कि तुम बृत्राशुर बन 한 तुम राजा होने का लाइक नहीं हो फीर भी बृत्राशुर किया किये वो चाहे कि तो उसका अभी साब दे सकते थी लेकिन नंद मों उसको स्विकार कर ली कोई असुर परिबार में कोई भोतिक दुन्या में कोई है, गर संसाल में लगा हुआ है। उसके परिबार में कोई भक्तन नहीं बन सकता है। इससा नहीं है। किवल हमको पुर्ण स्रनागत के साथ भगवान का भक्ति आचरन करना चाहिए हम स्री कृष्ण बुक्स में भी देखने को मिलता है जब भगवान जब जरासन सत्रवार आक्रमन किया मतुरा को जब अठरवार आक्रमन करने के लिए जा रहा है तो मत्रुरा के दखरिण दिसा से काल जबन आक्रमन किया आक्रमन किया लेकिन भगवान क्या किये मत्रवा से सबी जितना सारे मत्रवाबासी को शमुंदर के अंदर एक बिराडबर पराशाद बना कि वहाँ पे उनको रखी उस समय जब मतुरा उसका दाईत्व दे दिये बलराम जी को और भगवान कृष्णा आए युद करने के लिए लेकिन कालजवन ये सोच रहा है कि मेरा सक्ती में मैं भगवान को काबू कर लूँगा पकड लूँगा लेकिन भगवान का लिला कुछ अलग है वो किया कि तुरां कालजवन उनका पीछा करने लगए भगवान दोड़ने वहां से युद के तरस्ष आगए बढ़ने लगे तुरां उनको पकड़ने के लिए जा रहा है वो सोच रहे कि मैं अभी पकड़ लूँ अभी उनको बस कर लो क्योंकि वो जुद के लिए पिछा उसका ख्यत्रे का गुण था उसके जिसा समान युद्धा का चाहिए ता युद करने के लिए तो इतना उसके पिछा कर रहा है लेकिन भगवान क्या किये गुपा के अंदर चले गए जाके छुप गए वहाँ पे महराज मुचिकुन थी सैन के थी लेकिन मुचिकुन का दर्सन करते ही काल जवन का जल के राक हो गया तो भगवान कब क्या करेंगे हमारे शामर्थ की बाहर है हम नहीं समझ सकती नारत मर्शी महरा जुदिष्टिर को बता रहे है सदा संतुष्ट मनसह सर्बा शिव मया दिशह सरकरा कंटर का जिप्यो जथो पानो रजह सिवम अठात जिसका पाव में सही चुता हो उससे कंकन पथरों तो था काटों में चलने में कोई भई नहीं रहता उसके लिए सबी कुछ कल्यान प्रत्थ है इसे प्रकार जो सदेब आत्मतुष्ट है उसे दुख नहीं सताते वो सरवत्र सुक का अनुभब करते हैं यहाँ पे बली महराज बता रहे हैं वो जानते थे कि यूद सास्वत काल द्वारा नियोजी थे और काल के बसिबूत होकर मनुष्य को अपने कर्मों का फल स्विकार करना होता है आत्मनिवेदन हम आत्मनिवेदन में बली महराज को लेते हैं आत्मनिवेदन में शंपुन रुप में सरनागत भगता है बली महराज देबराज इंद्र का बारमार प्रतारण करने के बाद भी जान रहेते कि मेरे यह जन्मा या मृत्य जो भी है भगवान के इच्छा से हो रहा है कभी भी बॉली मारा थोड़ा सा भी ब्याकुल नहीं होए थे कभी भी ब्याकुल नहीं होए थे इसलिए जो प्रकुर्ट में कृष्ण के प्रती सरनागत होता है पुर्न सरनागत हो जाता है वही संसार में हर स्थिति में अपने को चलने के लिए युग्या बन जाता है सब्तमस्कंद पंदर अध्या उनिश्लमश्लुक में कहा गया है असुन्तस्ट असंतुष्टस सभी प्रस्या तेज अबिद्या तपो जैसा हा श्रवन्तिंद्रिया लोलेन यालंग चयेव किर्चते भक्त या ब्राह्मन जो आत्मतुष्ट नहीं होता उसका आध्यात्मिक ज्यान बिद्या तपश्या तथा किर्ती उसके इंद्रिया उसके इंद्रिया उसका इंद्रिया तुप्ति के कारण खीण हो जाते हैं और उसका ज्यान शने सने लुप्त हो जाता है इस संसार में दुख का कारण होई ही है हम भक्ती में आनद नहीं पा रहे हैं इसके लिए भोतिक जिसके प्रति हमरे आकृष्ट हो जाता है क्यूंकि जो वह कहा जाता जो आतमतुष्ट ब्यक्ति एक ग्लास पाने में भी दिन भर रह सकता है लेकिन जो आतमतुष्ट ब्यक्ति नहीं है उसको संसार का सब कुछ क्यों न ढज़े फिर भी ऊचुज़ सुखी नहीं हो सकता देबराज इंद्रह देखिए जब पुर्तु महराज के चरित राम देखते हैं पुर्तु महराज जब यग्यां कर रहे थे देबराज इंद्रह आके उस्तों को चुराने के लिए आ गए देबराज इंद्रह इसानी की स्वर्गा में रहते हुए भी सुखी है इसानी वो हर समय उनका पद के ओपर भीपाद है वो सब समय सोचते हैं कि मेरा पद को कोई छीन ना ले इसलिए कोई अगर तपस्या करता है तो उसोचते हैं कि साथ मेरे सिंगासन को छीनने के लिए तपस्या कर रहा है इसलिए आप देखते हैं देखिए ध्रुव महराज की लिला में कितना परिक्षा करने के लिए कितना सरत देबता लोग कितना उनको तकलीब दिये बायु देबता, सुर्जद देवता कितना उनको तकलीब आये उनके लिए फिर भी भक्ती में इसलिए जो लक्ष एक लक्ष भक्ति में हम आएं तो एक लक्ष लेक्या आएं लक्ष क्या है भगवान को भक्ति करना, सादु बश्चनम का सिवा करना गुरू का अनुगत्य में अपने भज़न करना यह लक्ष लेक्या हम भगवान के सिवा कर रहे हैं लेकिन हमारे अगर लक्षा नहीं है बास चलो हम ऐसा ही लाइप बिताएंगे तो कभी भी हम जीवन में शुकी नहीं हो सकते। क्योंकि हर समय जो भक्ति में आ रहा हैं तो माया के बिरुत काम हम कर रहे हैं। इसलेम हर समय आपको परीक्षा करेगा कितने ही हम टेस्ट करेगा हमको। इसले हिसकर में रहते हुए भी सालो कल रहते हुए बहुए मन बिचलीत हो जाता है, भक्ति से जूद頭 हो जाते हैं। क्यों सबका कारण क्या है बताई है हम्- शादू बश्रों के बाक्यों के प्रति हमारा बिश्वास नही है भगवान के प्रति बिश्वास नहीं भवान बोल रहे हैं Μै उसका सब कुछ बहन करता हूँ गो मेरे को स्मरण करता है मेरा सिभा करता है लेकिन हमारा अब विस्वास नहीं है देखिए देबराज इंद्रा इतना सब समय सोच रहे हैं कि मेरा पल्स को छीन ना ले बली महाराज को गाली दे रहे हैं मैं तुमको अभी बच्रे के द्वारा प्रहार कर दूंगा गला काड़ दूंगा इतना तेज है इसका इसका मतलब क्या है लेकिन बली महाराज थोड़ा से भी जलित नहीं हुए ये साम बहार जाने बुकडिशुशन करने के लिए जा रहे हैं कितना लोग इतना बात बत बोलते हैं प्रिशिंग मैं कितना बता रहें लेकिन जो प्रकुट में सादुसास्ते गुरुवाक्य के प्रति जिसका दुरूड़ संकल्प है, वो कभी भी जलित नहीं होता। हरदास ठाकुर के जीवन में तकलीव आया, नितन्द महाप्रु के जीवन में तकलीव आया, प्रहुपाजी के जीवन में आया, फिर भी अपने लक्ष के प्रति कभी भी पीछे हटे ने, यहीं भक्तों का सुभाब है। बली महाराज जान रहे थे, कि जन्म मृत्यू भगवान के हाथ में है, यह दिवराज इंद्र के हाथ में भी नहीं है, ना उसका बज्ज्र के हाथ में नहीं है। हमको उधार होना है, हमको जीवन में आनन सांती चाहिए, तो क्यों हम भगवान के भक्ती नहीं करेंगे। भूग तथा प्यास से पिडित मनुश्य की प्रबल सारीरी की चाहिए तथा आबस्यकता है भोजन कर लेने के बाद निश्चित रूप से तुष्ट होती है। इसी प्रकार यदि कोई क्रोध करता है तो प्रतारणा तथा प्रतारणा द्वारा क्रोध तुष्ट हो जाता है। लेकिन यहां तक लालच की बात है यदि लालची ब्यक्ति संसार की सभी दिसाओं को जित ले या संगार की प्रत्यक बस्तु का भोग कर ले फिर भी वो तुष्ट नहीं होता। कभी तुष्ट नहीं हो सकता जो लालची इसको भूप करने का इच्छ आर चाहिए हो कभी तुष्ट नहीं हो सकता जितना भी उसको धंपदी प्रुष्वा का धंपदी भी क्यों न आ दे। हमारा धान क्या है कुरुषन भक्ति भगवान का भक्ति करना ये हमारा सबसे बड़ा धान है ये धाना आम से कोई छीन ना ले इसके लिए हमको होस्तुम शतर करेना चाहिए इसको चोड़े कि जो भी धान मिले वो हमको तकली भी देगा पहां तो बोर रहे हैं यही संस्पर्स जबोगा दुखा जोना एवती आध्यन्त बंत कुंतिया नतिसुर रमति बुधा जो बुधिवान ब्यक्ति है उसमें कभी रमन नहीं करता जिसका शुक का आधी है अब अंत है वो सुक क्यों हमको चाहिए जो नित्य सुक है ट्रांसिडेंटाल है अप्राकुरत है वो सुक के लिए हमको प्रयास करना चाहिए जैतन चरितामृत में जैतन महाप्रू सनातन गोश्वामे को बताते हैं जिबेर स्वर्पोहे क्रिष्णे नित्यदास क्रिष्णेर ततस्ता सक्ति भेदा भेदा प्रकास सुर्यास की रन जैचे अगनी ज्वाला चाहिए सुहावी क्रिष्णेर तेज प्रकार शक्ति माया अर्थाद कृष्ण का नित्यदास होना जिब का बैधानिक स्थिती है क्योंकि जिब कृष्ण की तटस्ता सकती है और वह भगवान से भगवान का उसी भगवान का हैं उसी प्रकार जिस तरह सुर्जय प्रकास से अगनी का एक कर्ण है जिस प्रकार सुर्जय का एक कर्ण होता है चिंगारी जैसा उसी प्रकार भगवान जी भगवान का ही अंसे है इसलिए कभी भी हमको भगवान के सेवा से बिचुत नहीं होना चाहिए किसी भी स्थिति क्यों ना हो एक बार हम भगवद गीता प्रचार करने के लिए गये थे अंधरा प्रदेश तिल्गु का भास हमको मालूम नहीं है खली इतना ही बोलते थे एंडी भगवद गीता टिसकंडी मंची पुस्तर कमलू मने थोड़ा थोड़ा ही तिल्गु मालूम था लेकिन कुछ भी मालूम उसको जैसा ब्यक्त करना चाहिए उसको समझ नहीं पा रहा था लेकिन हम क्या बोलेंगे उसका तिल्गु भास किसी सा कुछ भी मालूम नहीं था लेकिन कैसा प्रभुपाद जी का कृपाद से भगवार बश्नेव का क्रिपा से किसा गुद्धी आ जाता है देखिए यह जो इसा पानी का वोटल है इसा पानी वोटल हमें लेके गए थे पानी थोड़ा निकाली इसा कर दी वो सोच रहा है कि कोई दिर्था खित्र का पानी है क्या कौन सा वाटर है इसा पुझा मैं मेरे साथ से उसको समझा दिया कि यह गंगा वाटर है क्योंकि हमको गिता देना है उसको किसी तरह प्रचार कर रहे है तो इसा कर दिया जो कि इतना एक घंटा प्रिचिंग कि एक गिता भी नहीं लिया जब उसको इतना ही कर दिया मेरे को भी थड़ा दीजिए वहला मैं उसको दिया देते ही इतना खुस हो गया तेल्गू का जितना किताब था भगवत गिता, कृष्णा भूक्स सेल्फ रिलाइशन, सब कुछ ले लिया कुछ मालूम ही नहीं है उसके भासा मालूम नहीं है क्यों देखिए किसा आप सेल्फ करने का इच्चा है आपका लेकिन कुछ भोल नहीं पा रहे हैं लेकिन प्रभभाजी के कृपाच से भष्णव का कृपाच से ग्यान आ जाता है और सब कुछ ले लिया तो कहने का मतलब ही है कि जो सिवा करने के लिए सिवा मुनबृत्ति लेकर इस हंसार बश्णव समाज में रहा है इसकन में रहा है उसके लिए वो कभी भी उसके जिवन में हर समय उसके जिवन में भगवान हर समय उसको सुरक्षा देंगे हर समय सुरक्षा देंगे कहा जाता है जो भक्ती करता है उसके सभी द्यवादी भी उसको मदद करते है सभी का क्रिपा रहता है इसलिए कोई यहां तक जान साहरे किसे गल्ती भी हो जाए तो बश्ट्रव को ख्यमा वागना चाहिए इसलिए कि मेरा यह है मेरा यह क्वालिटी है मैं ये करशक्तां कभी भी नहीं हो सकता प्रोपाजी महाराज क्या बोल रहे हैं मैं अब दास भी नहीं हूँ अभी दास बनने के लिए प्रयास कर रहा हूँ देखिए तो हम कौन क्या स्थिति में हमारा क्या स्थिति है बताई इसलिए कहा गया है अत्म निवेदन तोया पदे करी हईनु परमस्ची दुख्व धुरेगेला चिंता न रहिला चोदी के आनंद देखी भक्ति मिनो ठाकुर बताते हैं अत्म निवेदन मैं आपके पाहँ अभी आत्मनिवेदन कर रहा हूं आत्मनिविदन करके आनंद महसुस कर रहा हूँ दुख दुरेगेला चिंता न दहिला मोरा भी चिंता नहीं है क्योंकि मैं आपके सरनागत हुआ हूँ छोदी के आनंद या आनंद इक रहा है मेरे को देखिए भक्ती में जब सरनागत हो जाता है जैसा बच्चा संपुन औरप में पिता मा के उपर आस्र लेता है पिता के उपर आस्र लेता है कितना सुखी महसुस करता है लेकिन हम बोलें कि मेरे को मेरा सक्ती मेरे को मेरा ग्यान मेरे को मदद करेगा मेरे सक्ती मेरे को मेरे धन मदद करेगा कभी नहीं हो सकता यहां पर बली महराज देवराज इंद्रों को बता रहे हैं इंद्रत द्वारा यह धमकी दे जाने पर भी कि वह बली महराज को बज्र में मार डालेगा बली महराज रंच मात्र भी भैवित नहीं हुए यह ख्यत्रिय धर्मा है युद्धे जपलायनम ख्यत्रिय को सभी परिष्टितियों में विशेसकर युद्ध्य भूमे में अत्यांत सहंसिल होना चाहिए बली महराज ने बता दिया कि यद्धे भी स्वर्ग का राजा जैसा अब्यक्ति उन्हें धमका रहा है कि इंतों अमृत्तियों से तनिक भी भैवित नहीं है जैसा अर्जुन जब दुर्णाचारिश ये पूछे अर्जुन उनको क्या दिख रहा है ये गुरुदे मेरे को केबल आँक ही दिख रहा है और कुछ नहीं दिख रहा है लेकिन दुसरे जो थे कोरब लोग को दुर्जधान दुसासन ये सब क्या सुबल रहे थे मेरे को पेड़ दिख रहा है, पक्षी दिख रहा है लेकिन आँख ही दिख रहा है, क्योंकि आँख में ही बेद करना है इसलिए हमारा लक्ष क्या है, गुरु गोरांगा गुरु गोरांगा को प्रशन न करना और जो हमको निर्देश दिया, उनके हिसाब से चलना, इसको ले कि हम अगर भक्ति में आगे बढ़ेंगे, तो जरूर हमको, अगर फिसल भी गया है, तो हमको हाथ उठा के ले जाएंगी, प्रुपा जी बोल रहे हैं न, तुम चिंता मत करो, भक्ति में भक्ति मार्क शिकार क करो, मैं तुमको इस भव सागर्श ले जाओंगा, वक्ति में ठाको रिक्षुंदर भजन गाते हैं, बोले कि एमन गोरांग बिना नहीं आर, हे न अवतार हवे, की है छे, हे न प्रेम परचार, दुस्मती अती, पाती द पासंडी, प्राने न मारील करे, हरिनाम दिया, हुरुदय सोधिल, जाची दिया घरे घरे, चैतन महाप्रभू, प्रेम घर में जाजा के दे रहे, ये कृष्ण प्रेम लीजिए, भक्ति लीजिए, भगवान का नाम गरहन कीजिए, नित्तन महाप्रभू हर्दाश्टाकुर घरगर में जाके प्रचार कर रहे है, कितना तकलिफ शेहन करना पड़ रहे है, फिर भी हो, मार ख्या प्रेम दिया, एमन दैल का कुथा है आची, पिटाई करके भी, पिटाई खाके भी कृष्ण प्रेम प्रदान कर रहे हैं, इसलिए हम हमरे सरीर में आसुरी गुण है, इर्शा, दुएस, हम भक्ति स्विकार कर रहे हैं, लेकिन हमरे जो प्रारत कर्म के बज़े से कुछ दुस्कृति कुछ रहे, अभी है, अभी भी है, इर्शा, दुएस, अंकार, मद, मच्छरदा, ये असुरी गुण है, इसको के सा हम प्रास्त करेंगे, इसके लिए हमको प्रास्त करना चाहिए, हरी गुरु चरना रुपक अस्त्र के द्वारा, इसको हम छिदन कर सकते हैं, क्योंकि ये असुर जब तक हमारे सरीर में हुद जी जब सिता जी को लेने के लिए, धुडने के लिए जा रहे हैं, तो सादू बेज धारन करके, एक असुर वहां पे बैठा है, सादू बेज धारन करके, जैस्ती डाम, जैस्ती डाम विलके नाम कर रहा है, हरुनमान जी सोचे, ये प्रभु का भक्त होगा, जब वहां पे जब गए, बात में बहुत हैं, अब सिनान करके आओ, सिनान करने के लिए जब गए, वहां पे मगरमच के साद युद हुआ, और खुद बोलने हैं कि ये सादू नहीं है, ये असुर है, तुमको मारने के लिए, तुम्हों रास्ता रुकने के लिए वहां पे पुर्ण विश्वास के साथ हम भक्ति में आगे बढ़ेंगे तो कि अब हम आगे बढ़ सकते हैं एब हर समय गाइट का जरूरत है यह ने सोचना है कि मैं भक्ति कर रहा हूं मैं सब कुछ ठीक चल रहा है कभी भी नहीं हर समय उत्य मधिकारी बश्नका सला लेना चाहिए मेरा मन में अभी यह सोच रहे है मैं यह विचार कर रहे हैं अभी क्या करूंगा रहूंगा किसा इसका हाल हो सकता है तब हम अगर उच्छा अधिकारी का अनुगत्त में कहा जाता है कि कनिष्ट अधिकारी मध्या अधिकारी के श्रंग करना चाहिए मध्या मध्या अधिकारी उत्तम अधिकारी के श्रंग करना चाहिए तब भक्ति में हम आगे बढ़ सकते हैं एब हम बोलें जो हर है सब ठीक हो रहा है तो कभी भी हम नहीं आगे बढ़ सकते तब ये महारतन का समय है तो मैं एक दो आपको थोड़ा सा उदारन मैं बता रहा है किसा प्रचार का किसा महत्तो है किसा प्रोपाजी महाराज का कृपा बनाई रहती है जो भक्ता लोग भगवत्गिता भागवतम प्रचार करते हैं शंगिर्तन बस जब हम भुग डिशुशन करने के लिए जाते थे एक बार गाड़ी मनें माराथन के त्षम में इतना उस्सा होता था हर समय हमारा रक्ष्छ रहता है कि हम भाष्ट होंगे गाड़ी में तो यह लक्ष्छ एक बार ऐसा हुआ कि तीन बस में लगभग कि त्वेल्फ डेवुटी बुग डिशुशन करते हैं तो हम उसमें से हमको भाष्ट होना है लक्ष होते हैं भाष्ट गिता के सामने प्रचार के साच्छ तरह से करेंगे तो हमको हर दस दिन में पता चल जाए को गाड़ी का भक्ता कितना स्कोर किया वो गाड़ी जो अच्छा बुग डिशुशन कर रहा कितना किया उस हिसाथ से हमारे मन में अभिलास हो जाते हम भी उससे ज्यादा करें तो जिस दिन गाड़ी आने वाला था मंदीर को उस दिन हमारे स्कोर थोड़ा कम हो गया था दूसरी जो भक्ता अच्छी स्कोर किया तो उससे कम हो गया था गाड़ी श्टार भी हो गया था मंदीर आने के लिए लेकिन हमारा इच्छा था कि हम कैसा उस लीडर बोल रहे हैं कि गाड़ी टाइम हो गया चलो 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 तो एक दो आदमी आ गए है गाड़ी के पास महराजी मेरे को चैतर्न चैत्राम उतर चैत्राम सेट ले लिए फिर भी और कुछ कौम है तो क्या करें क्या तो गाड़ी आ रहा है बीच मैं प्रशाद पाने के बूक डिशुशन करने के लिए, जा रहे हैं, जाते जाते एक छोड़ा सा गाउं में दो-चार घर था, वहाँ में प्रचार करने के लिए चले गए, तो जैसा जब देखें गिता, स्रीकृष्ण बूक्स, आत्म विज्ञान, देखते ही, थोड़ा सा प्रिचिंग करते ही, ए और एक जगा इसा है, एक जगा में हमारा गाड़ी, लीडर बोले की, यहाँ पे दो हस्पिटल है, स्कूल है, आप यहाँ पे मैं रख देता हूं गाड़ी, आगे से पांच किलो मेंटर दूर गाड़ी है, लेकिन हम जब यहाँ पे उल्ले उत्रें, तो देखें, कोई ही न ना दुकान है ना घर है ना हपीटर है कुछ भी नहीं है पुरास उनसान पड़ा है देए कैसा परिक्षा देखिये तो गाडी लगा है 30 किल मीटर सधूर में बोले 5 किल मीमटर जाते लेट हो गया था स्कूल में स्टाब भी नहीं थे तो हम बैटे थे वहले कि गाड़ी अभी 35 किलो मिटर्स दूर में है फिर हम स्टेशन से इतना दूर आए हैं फिर अभी कोई लेनी रहा है किसा करेंगे बाद में भगवान को प्रार्थना करें प्रफु आप ही हमको रक्षा कर सकते हैं तो बाद में गुछ समय के बाद स्टाब लोग आए बहुत गिता एक प्रिशी मनें थोड़ा सा कुछ बता दे दो तीन गिता चला गया बाद में गारी क्या है पांच बजे पांच बजे में एक ही गाड़ी बस आता है उस्टेशन में उसके बाद बस ही नहीं है वो रोट में आप आएंगे बराबर टाइम पर तो गाड़ी पकड़ सकते हैं वहां पर जब आए मने प्रचार कर एक तो तीन गिता गया है बाद में क्या करेंगे आ रहे हैं एक आदमी को लिप्ट सब ग्रंत जाने के लिए लेकिन कोई नहीं ले रहा है अभी गाड़ी में नहीं पूछ बैठेंगे तो फिर गाड़ी भी रात हो रहना पड़ेगा तो क्या महारा इसके लिए आप चिंदा कर रहे हैं लीजिए कितना सा रकिता है वे जो दीजिए मैं ले लूँगा सब ले लिया और गाड़ी वाला ले लिया तो जब स्टेसन में पूंचते ही तुरंद बस आ गया देखिए मने कैसा है इस सब एक्सप्रेंस देखिए कैसा एक बार ऐसा एक आदमी चैतन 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 मुद्द लेने के लिए बोला हम उसके घर में आए तो है ही नहीं पिर लाने के लिए गया गाड़ी को पास लाने के लिए जब लिडर बली कि आप रशाद पालो बाद में जाओ बाद में प्रशाद पाल नहीं हम चैतन चैतन चै लेकिन वहां से बस जाने के लिए कोई बस ही नहीं है तो राच छे बजी के बाद बस नहीं जाता सोच रहें क्या करूं तो एक ठाकुर अनुकुल चंद्र का एक महाराच जी चले हमारे घर में चले मैं आपको अच्छे तरह से खिलाओंगा भुजन कराओंगा बाद में आप काल सुभे चले जाना लेकिन मेरे को डर लग रहा है किताब सब चला गया है पैसा हात में है कोई उठाने ना ले रात को तो मैं वेट कर रहा हूँ 10-11 बज तक वेट किया कि लीडर आएंगे गाड़ी लेके मेरे को लेके जाएंगे लेकिन गाड़ी लीडर ही नहीं आए मैंने साथ वो सोचे कि साम को आ जाएगा लेकिन वो आए नहीं 30 किलोमिटर दूर में गाड़ लगा है तो बाद में हम क्या किए? उसके घर में इसा पैसा को इसा रक के सो गया कोई ना ले बर्ले रात में सोई ही नहीं कोन उठा लगा वलके जब सुबह हुआ तीन बजाussen चार बसते ही क्या हुआ तुरण आगे ईसको बोले नहीं उसको ब्रस किये ना सनान के कुछ भी नहीं किये साथ बजी से गाड़ी जाता है वहां पे आके मैंने बस में चले गए ज़ल लीडर आये थे स्टेशन को लेने के लिए मैं बोला आप लेने के लिए क्यों नहीं आये फोली है, फेल क्या रवज गा था मने कुछ कारण के बस तो नहीं आ पाए तो बाद में उस दिन रात में लीडर भी प्रशाद नहीं पाए बाद में लेके गए प्रशाद प्रशाद पाके उस दिन में प्रशाद नहीं किया दूसरे दिन किया तो कहने का मतलब यह है कि आप महनत के रहे शेबा कर रहे हैं तो सेबा का फल जरूर मिलता है जरूर मिलता है इसके में कोई संकोच नहीं है इसलिए हमको भक्ति में दूरता के साथ करके भक्ति में आगे बढ़ना चाहिए तब बश्चनव का कृपा से गुरु आचरजी का कृपा से जरूर हम भक्ती में हमारे लक्षे हासल हो शकते हैं लक्षे हासल कर शकते हैं जिसा यहां पर बली महाराज दिबराज इंद्रा का गाली सुनने के बाद ही दिबराज कुछ भी बली महाराज reaction नहीं किए, स्वंपुन अरु में सान तचित में उसको सहन कर्रें, ओबोल रहे हैं, सब कुछ भगवान की हिसाब से हो रहे है, प्रकूर्टी के हिसाब से हो रहे है, आप इसका कुछ है, आपकी हिसाब से कुछ नहीं हो रहे है तो इसलिए हम बश्णम समाज में हैं भगवान के भक्ति कर रहे हैं सादु गुरु आचारची का अनुगत्त में उनके निर्देश पालन करके भक्ति में आगे बढ़ेंगे जरूर हमारे लक्ष हासल हो शकता है हरे कृष्ण बोलने में कुछ तूर्टी हो गई अनन्त कोड़ वस्णभ गोख्यमा कर दीजिए हैं हरे कृष्ण वांचाकल अतरवेश्यक्रिपासन्त व्यवस्यवत्तान पान भ्यवस्ण व्यव भ्यो नमवन अनन्त कोड़ वस्णभ रिंदे कीजे सुमत भागवत्त महापुरान कीजे श्रीला प्रभुपात की जैने निताइगोर प्रवानन्दी है किसका कुछ प्रश्ना कुछ ठीकाटी पढ़ी कुछ है तो बुछ सकते हैं